हलो स्टुडेंट्स वेलकम टू मैंगनेट ब्रेंज हिंदी मेरा नाम है अवनीश त्रिपाथी तो जैसा कि एक बहुत ही महत्वपूर अपडेट है आपके लिए आपको पहले से पता है और मैंगनेट ब्रेंज हिंदी उस अपडेट के साथ आपके लिए सबसे तेज और सब आपको पता है किस से पहले कोविड के कारण बहुत सारे बहुत भी कल्पी है प्रस्ट और बहुत काट छाट के चैप्टर के साथ त्यारी चल रही थी इस बार भी रेशनलाइज सब्जेक्ट चैप्टर से लेकिन इन चैप्टर के अब विधिवत रूप से एक्जामनेशन इसी पैटर्ण पर जो bmercey ने अपना सीम्पल पेपर इतिहास का रिलीज किया है आज के सेशन में करने जा रहे हैं इक बहुत ही इंप्रोंट यह अप्डेट है आपके लिए एक बहुत important session है आपके लिए आप कहीं जाईएगा नहीं क्योंकि आज हम इसी session में वो सभी 34 सवाल जो इतिहास के CBSC ने release किये हैं उनको देखेंगे उनके solutions को देखेंगे और खुद आप समझ पाएंगे कि किस तरह के answer CBSC चाह रहा है answer writing का pattern किस तरह CBSC को भा रहा है ये सारी चीजें हम आज के इस session में देखने जाएंगे पर इस बात का ध्यान दखेगा कि ये सारी की सारी निशुल्क सिक्षा आपको मिल रही है आपकी परिक्षा के लिए जो कुछ महत्पूर्ण होगा आपका syllabus, sample paper, important question, MCQs सारी चीजें हम निशुल्क रूप से cover करने वाले हैं इसी करम में आज मैं आपके सामने लेकर आया हूँ CBSC sample paper question paper जो है इसका solution और वो solution भी किस ने दिया है वो solution भी CBSC नहीं दिया है तो आज देखते हैं कि CBSC का person कैसा है और CBSC उसका जवाब कैसा चाहती है तो जैसा कि आपके सामने इस तरह का कुछ question आएगा कि 80 marks का आपका पूरा examination होगा 80 number की परिक्षा आप देंगे और जिसके लिए आपको समय दिया जाएगा 3 घंटे यानि your effective time will be 3 hours जैसे आप पहले किया करते थे तो तीन घंटे के समय में आपको 80 number का सवाल हल करना है आप कुछ समान निर्दे से इसको देख लेते हैं जैसे प्रस्ट पत्र में 5 घंड यारी 5 sections है इसमें ठीक है 5 sections होंगे और और यह तो यह 5 section होंगे और कुल 34 या 34 प्रस्ट होंगे इसमें ठीक है कुल 34 सवाल आपको इस और प्रस्ट एक से 21 तक mcq है जो एक नंबर के हैं तो यह important है बार बार हम लोगों ने देखा था बार बार mcq sessions में करा रहा था तो बहुत बच्चे बीच में करते हैं सर अब तो mcq exam खतम हो गए अब तो दिर्गुत्तरी या लगुत्तरी आएंगे लेकिन देखिए सिब यसी खेल गया mcq अब आपके लिए बेहद important हो गया इसलिए आप mcq को जरूर देख लिया करेंगे तो प्रस्ट एक से किस तक के mcq हैं और एक-एक marks के हैं प्रस्ट संख्या 22 से 27 तक लगूत्तरी प्रस्टन है और प्रति एक प्रस्टन तीन अंक का है जो आपको साथ से अधिक सब्द में नहीं होना चाहिए तो पहला जो तीन नंबर का आपका लगूत्तरी प्रस्टन होगा इसकी वर्ड लिबिट इंपॉर्टेंट है कि चलो जितना कुछ आ रहा है वो हम उसको उडेल दें ऐसा नहीं है और आगे मैं आंसर आपको दिखाऊंगा कि cbc ने ल सब्दों में आपको लिखने होंगे यानि एक सिक्स्टी वर्ड थ्री एंडेड वर्ड इस तरह के सवाल आपसे पूछे गए हैं यह खंड सव की स्थिति है कि इसके बाद खंडदा जो 31 से 35 तक के स्रोथ आधारित प्रस्टन है जिसको बोलते हैं सोर्स बेस्ट सोर्स बेस्ट कोश्टन्स यानि आपके सामने आपकी NCRT से ही क्योंकि मैंने उन सोर्स को चेक किया है वो आपके ही NCRT से उठाए गए हैं कुछ पारग्राफ दिये जाएंगे जिन पर आधारित प्रस्टन आपको करने होंगे और सभी चार अंक के होंगे खंड या मानसित्र पर आधारित प्रस्ट होगा जिसके पांच अंक होंगे जिसको आप बोलते हैं क्या Map Based Questions Map Based Questions तो ये मानसित्र आधारित प्रस्ट होने वाले हैं जो मानसित्र आधारित प्रस्ट क्या होंगे आपके लिए बेहत खास और जरूरी होंगे इस बात का भी आप ध्यान लखिएगा एक और निर्देश इसमें लास्ट में दिया गया है कि कोई समाने विकल्प नहीं है मतलब आपके सारे प्रस्टितों compulsory हैं प्रस्ट आधारित विकल्प दिया गया है प्रस्ट आधारित विकल्प का मतलब की हो सकता है कि किसी कोश्टन में या और करके कोश्टन दे दिया जाए तो और करके आप आंसर कर सकते हैं इतनी सुविधाबर आपको दी गई है तो ये समाने निर्देश हैं एक बात का हमें साब ध्यान लखिएगा जब भी आप कोश्टन पेपर एटेम करिएगा इंस्ट्रक्शन्स एक्जामनेशन में बहुत ठीक से देख लीजिएगा अगर आप इंस्ट्रक्शन्स या निर्देश को नहीं देखेंगे तो आप कैसे गलती हो सकती है तो ये निर्देश आपके सामने थे इसको आप अच्छे से समझ लेंगे अब क्या है एक आपके सामने अब खंड और का पहला प्रस्टन लेकर आते हैं और ये प्रस्ट mcqs के तरह है mcqs इसमें बहुत विकल्पी जो प्रस्टन है वो कई तरह से पूछे गए हैं कई बार जैसे कोई statement दे कर उसकी व्याक्या की कही है statement व्याक्या पर पूछ लिया है कई बार आपको दे दिया है चार options में कौन सा option सही है कई बार किसी राजा के सम्मंदित जानकारी देकर answers पूछा है तो इस तरह से कई तरह से innovative सवाल बनाने का प्रयास किया गया है इसका मतलब यह है कि आपको बहुत अच्छे से हर चीजों को cover करके पढ़ना है और अगर आपने मेरे lectures जो मैं आपको लगतार दे रहा हूँ वो follow करते रहेंगे तो आपको कहीं कोई समस्या आने वाली नहीं है दूसरा जो भी CBC के student से पहले बता दूँ UP, Bihar, Board अगर लिखा हुआ आपको वीडियो मिलता है तो आप confused मत होएगा वो आपके NCRT अधारिती प्रसन है क्योंकि हर जगे NCRT चल रही है अब देखी एक question है कि जानकारी उन्होंने एक अधविती ये ब्रामण यानि इसमें से एक सात्वाहन जो शात्वाहना वंस था उस सात्वाहन वंस से समंदित एक जानकारी पूछी गई है कि उन्होंने एक अधविती ये ब्रामण और छत्रियों का गवरों का विनाशक होने दोनों का दावा किया है उन्होंने एक ऐसा वंस जिन्होंने अपने आपको एक यूनीक ब्रामण भी बताया और छत्रियों के हंकार का विनास करने वाला भी बताया तो उन्होंने यह सुनिश्चित करने का दावा किया कि चारवणों के सदस्यों के वीच अंतर विवा न हो ये दो जानकारिया यहाँ पर दी गई है अब बताया है कि बताईए वो कौन सा शाशक है ये बहुत important है तो क्या जानकरी दी गई है एक ऐसा सासक जो अपने आपको अधित्वी ब्रामण और छत्रियों के गौरों का विनाशक भी बताता है और उन्होंने ये भी सुनिश्चित करने का दावा किया कि चारवण चारवण के बारे में मैंने आपको बहुत डीटेल में बताया है कौन-कौन सा मेरे साथ बोलिए ब्रामण छत्रि ये वैदिक और उत्रवैदिक काल हमने अच्छे से डिसकस किया था वैश और शूद्र तो ये चार इंपोर्टेंट वर्णों की बात की गई थी और तो इसमें कोई अंतर विवाया निए inter-cast marriage ना हो तो इसमें से कौन सा ऑफ्शन सईयए क्या वो आंसर है क्या है तो बदाय था ये यह सत्वहन वंस इक ऐसा उधारण ठा जहां पर औरतों को थोड़ा इंकौर्टेंस दिया गया था नाम पहले आता है तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा गोत्मी पुत्र स्री सतकर्णी is the correct answer जिसमें ये उन्होंने अपने आपको एक अध्विती ब्रामन भी गोशित किया और उन्होंने छत्रियों के गौरों का विनाशक होने का भी दावा किया और अंतर जाते विवान हो इसकी भी ब्युस्था बनाई तो इसका सही जवाब हो ज स्थापना के बाद फिर हमने देखा सुंग और फिर बीच में पहली सताब्दी में हमने क्या महत्रपूर देखा एक इंपॉर्टेंट जो जो वन्स स्थापित हुआ कि उस दिन के लिए जो गुपता पीरियद से पहले रहा वो कौन सा रहा तो यहां आप्शन है यो दियास पार्थियन गुपता या कुषार सही जवाब क्या हो जाएगा कुशार क्योंकि इसने क्या कुश्चन पूचा है सबसे पहली और सबसे पहले सोने का सिक्का तो कुशार वन्स हो जाएगा जिसमें कनिस्का इंपॉर्टेंट लीडर थे राजा थे कनिश्प अच्छा एक अ इंफूसन और ध voter कया है यह घुपता दिया हुआ कि उस लोगी गुपता को भी सही माल लेंगे घुपता जो थे उन्होंने क्या किया था सबसे सबसे उच सबसे उच्य को सबसे उच्य गुडवत्ता के जाडि कि इसधिक के जारी कि यह ध्यान नखिएगा लेकिन सबसे पहले और प्रथम सथ आपदी कि अगर बात आएगी तो सही जवाब आपका कुशान हो जाएगा ठीक है इसमें कहीं कोई डाउट नहीं है चलिए वेरी गुड इंटरेस्टिंग अब अगला सवाल देखते हैं सही मेल करिए और यहाँ पर किस लिए वो चर्चित था ये दिया हुआ है ये मैंने बहुत डीटेल में आपको कराया हुआ है मुझे लगता है कि इससे संबंदित कोई समस्या आपको होनी नहीं चाहिए देख लेते हैं फिर भी लोथल और सामने है शेल उतपात के निकक्ता मिस्थल काली बंगा का संबंद किस से था जूते हुए खेत के प्रमार से था ठीक है इसमें कोई दिक्कत नहीं है धोला वीर्या जहां पर आपको पानी का सुरोथ दिखाई पड़ता है ठीक है और इसके साथ ही जो लोथल रहा वो कारलेनियन का एक सुरोथ मजदी की सुरोथ दिखाई दिया और नागेश्वर शेल उत्पादन का निकटता में स्थल दिखाई दिया अब आपके सामने options है options आप देख सकते हैं कि पहले का एसमें यह सिवेसी ने options दिये हैं जिसमें कौ सही जवाब है पहले का भी दूसरे का सी तीसरे का है दी और चौथे का फिक है तो पहले का सी जैसे मैंने आपको बताया और सुर्थ एक सेकड़ Esseo क्या है पहले का भी दूसरे का सी नाठीक बात तो पहले का भी दूसरे का सी तीसरे का डी और चौथे का है ठीक है चौथे का कsm Changi Ch Focus eh यह बिल्कुल सही मैच है यह दिस इस दा करेक्ट आंसर यह आपके सामने ऑप्शन में भी दिया हुआ है पहले कभी लिकिन आप यहां से एजीली समझ सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है जो लोथल है यह आपको कॉरलेनियन का नजदीकी सुरोत दिखाई पड़ा लोथल के बारे में जुते खेतों का प्रमाण मिला है नागेश्वर में सेल उत्पात का निकर्तम स्थल मिला है धोला वीरा में पानी के सुरोत मिले हैं कमेंग सेक्सर में बताईए कि बनवाली ठीक है बनवाली यहां पर क्या मिला है आप जल्दी बताईए ठीक मोहन जोदोर में क्या मिला है यह भी बताईए ठीक चलिए जल्दी बताईए मैंने बहुत डिटेल में चैप्टर में पढ़ाया है प्लीज आप इटे मन के अस्थियां वालों जो चैप्टर वन है होम पेज पर हमारे चैनल पर दिया हुआ है जरूर आप उसको देख लेंगे अगरा सवाल है कि निमलिखित में से कौन सा सही व्याख्या एंडोगेमी के बारे में बताई गया है एक रिष्टेदार समूह के बाहर विवा एक परिजन समूह के भीतर विवा एक महिला जिसके कई पती है एक महिला जिसके एक पती है तो पोलीगोमी मोनीगोमी के बात हो गय लेकिन इंडोगैमी की बात की गई है तो इसमें सही जवाब हो जाएगा एक परिजन समूग के भीतर जो बिवा होता है इसको इंडोगैमी कहते है ठीक है बिवाहों के बारे में भी बिस्त्री चर्चा मैंने चेप्टर में की हुई है अगला सवाल है यह एक image CBSC ने दिया हु कि आप NCRT के एक-एक पेज को पढ़िए और नहीं भी पढ़ेंगे तो हमने जो चैप्टर कवर किया है वह निश्ची तुरूप से आपके कुछ important chapters हमने सारे के सारे important chapters अभी तो कुछ chapters बाके हैं लगवाग सभी chapters को हमने NCRT pattern पर cover किया आप वहां से जरूर पढ़ लेंगे और वहां से जितने भी confusion से आपको दूर हो जाएंगी कोई doubt हो तो वही comment box में बता देंगे तो जब आप NCRT के इन pages को और इन जगों को देखेंगे तो अपने आप आपके confusions clear होते रहेंगे अगला सवाल है अपने लिए दीपक बनो जैसे तुम सबको अपने छुटकारे का काम करना है नीचे दीगे विकल्पों में से बुद्ध के सब्दों का सार पहचाने तो गौतम बुद्ध हमने चर्चा किया बौत धर्म की स्थापना की ठीक है उनको सारनात में पहला उन्ह अपने लिए दिया और सबसे जादा उन्हें अपने जो उपदेश्दियों स्रावस्ति में दिये थे लुम्मनी उनका जन्म हुआ तो यह बोले में अपने लिए दीपक गोनेज का सार क्या है व्यक्ति को आंतरीक स्थित्व से जोड़ना चाहिए ब्रहमचरे का जीवन जी है लेकिन अपने लिए दीपक बनो इसका अर्थ क्या है तो व्यक्ति को आंतरीक स्थित्व से जुड़ना चाहिए यह सही जवाब हो जागा अपने इंटरनल में जाकर अपने अंतरात्म में जाकर जरूर इन चीजों से जुड़कर और प्रयास करना चाहिए कि हम स्वैम को पहचान सकें ठीक बात है बहुत धर्म जैन धर्म पर हमने डिटेल वीडियो की हुई है इसको आप जरूर देखते रहें और अपने एक्जाम की तयारी करते रहें आगे देखते हैं निमलिखित राजवनसों में से किस एक ने हिरिया नहर का निर्मार किया यह बहुत इंप इसके में काया है कि हिरिया नहर का निर्मार किस ने किया संगम राजवनस तुलुवा एक जीवित राजवनस और वेदू राजवनस अच्छा एक खास बात इसकी स्थापना किस ने की थी इसकी स्थापना की हर यहर एवं बुक्का जो दो भाई थे कब की जल्दी बताइए 1336 में की थी जब मुहम्मद बिन तुगलक कौन था शाशक था दिल्ली सल्तनत का तो इन्हों ने इसकी स्थापना की अब सवाल आता है कि ये किसने की हिरिया डैम तो स्वारी हिरिया नहर का किसने किया तो हां ये किया संगम राजवंस और संगम राजवंस की स्थापना ही हुई कि किसके द्वारा हरी हर के द्वारा और संगम इनके पिता के नाम पर राजवंस का नाम पड़ा तो सही जवाब हो जाएगा संगम मंस हिरिया नहर और उसकी एक इंपोर्टेंट जो नदी जो विजे न आप समझी सकते हैं महानायकसी कुदिराई चैटिस नर्पती सभाब हो जाएगा कुदिराई चैटिस तो यह गव इसका सही जवाब हो जाएगा गव आप यहां भर सकते हैं अब यह कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जो आपको पढ़के थोड़े याद रखने पढ़ेंगे दिमाग में लेकिन बार-बार पढ़ने साब को खुद समझ में आ जाएगा क्योंकि यह वन लाइन या और वन पॉइंट्स हैं जो आपको देखने हैं हर चैप्टर के mcq sessions आप जरूर देख लेंगे जो हमने किये हुए हैं ठीक है जी आगे देखते हैं चिस्ति सिलसिला का सही काला नुकरम ग्याद कीजिए हमने पढ़ा था कि जो सूफी परंपरा भारत में आई तो सूफी परंपरा में चिस्ति परंपरा बहुत महत्तपोड रही और यहां सेख निजामुदिन ओलिया सेख नसूर दिन जिनको चिरागे दिल्ली का आ गया और फिर सेख निजामुदिन ओलिया तो यह चार यानि क्या आप कह सकते हैं फोर टू थ्री और वन यह सही इसका काला नुकरम हो जाएगा ठीक है सबसे पहले सेख मुनिद्दुन चिस्ति च सेख मुनिद्दिन चस्ति उसके बाद सेख फरुद्दिन गंशकरी फिर चिरागे दिल्ली सेख नसूर दिन और फिर सेख निजामुदिन ओलिया इनकी दरगा कहां पर है निजामुदिन दिल्ली में है हजर निजामुदिन जिसके आप जानते हैं तो यहां पर ऑप्शन भ कुछ कथन दिए गए हैं और उन कथनों के कुछ कारण दिए गए हैं आपको यह बताना है कि क्या हम इन कथन और कारणों को सही माने या कथन गलत है कारण सही है या कारण गलत है कथन सही है यह सब सब्सक्राइब इंप्वॏंटेंट बात हैं अभी कथन देखते हैं तो पुरातत विदो और इतिहासकारों को हरपा लिपी गूढ लगती है हरपा लिपी किस कौन से लिपी में लिखी कई है खरोस्टी और को कि यह होता है घर से इधर लिखी जाए यानि दाएं से बाएं है बिल्कुल ठीक कारण दिया है इतिहासकारों को गूर लगते को कि इतिहासकार अभी तक उसको कि जवाब हो जाएगा अगला सवाल है निमनलखित को सही विकल्ब के साथ पूरा करें किताब उलहिंद किसने लिखा अलबरूनी ने लिखा था इसकी चर्चाम ने की जो इतिहासकारों के नजरिये से वाला चैप्टर हमने किया है और रिहला किसने लिखा इबन हौकली इबन जुबैरी इबन कलासिन जी नहीं इबन बतूता बगल में जूता इबन बतूता ने लिखा उमरक को खहे है इसका बिल्कुल सही जवाब 화 है इसमें दो तिन हमने किन किती इंपर्ट न किन तीन यादरियों का आपको ध्यान रखना है एक बरुणी कि एक थो इक श्रुमदा को ध्यान रखना है इसरी एक आपको पुछान रखना ओना इसमें बिल्कुल सही जबाब हो जाएगा अब कौन सा मेल सही है ये बताना है एक्चुली क्या है ये 1857 की करांती से जुड़ा हुआ चैप्टर है blp में अब देखिये दिल्ली में नाम साहब बिल्कुल घलत क्योंकि यहां पर था बहादूर्शा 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 सेकेंड है ना जब मेरेक से सिपाही चले थे तो वो दिल्ली पहुंचे बिद्रो करके और उन्होंने बहादूर्शा जफर को अपना नेता माल लिया तो दिल्ली में तो बहादूर्शा था कानपुर में एक कुमर सिंग गलत है ये पिर्जिस कादरि बिर्जिडर्व का अवद का नवाब। पि यहां बेगम हजरत-महल भी रही अवद का नवाब। तो बिर्जिस कादिर अवत का नवाब था वो लीड कर रहा था तो लखनाओ में बिर्जिस कादिर सही है घो इसका सही जवाब हो जाएगा ठीक है बाकि तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा इसका सही जवाब हो जाएगा घो ठीक है इसका सही जवाब क्या हो जाएगा घो लखनव, बिर्जिस, कादिर बाकी सारे के सारे आंसर्स क्या है? गलत हैं आगई बात समझ में चलिए ठीक है आगे देखते हैं अगला प्रस्न है कि नीचे दो कथन दिये गए हैं एक को अभी कथन A और दूसरे को कारण R के रूप में लेबल किया गया है ठीक बात है अभी कतन A है कि संथालों को जमीन दी गई और राज महल की पहाडियों का उपरी भाग के चटानों में बसने के लिए राजी किया गया अब देखिए ये वो सवाल आ गया बोला गया कि भाईया देखिए जो संथाल थे देखिए दो समस्या है थी वहाँ जमीदारों की दो गुरुप था एक था संथाल हमने देखा हुआ इसको और लेडी एक था संथाल और एक थे पहाड़ी है ना तो पहाड़ी क्या करते थे जंगलों में रहते थे और नीचे जमीदारों पर हमला कर दिया करत और चक्तानी इलाके को उस दे दिये, पहाडी के उपरी भागों में बसने के राजी किया गया, राजमहल के पहाडों में, ताकि वो पहाडीयों से लड़ सके, अंग्रेजों ने पहाडी और संथालों को आदर्स आबादकार के रूप में देखा, यह statement सही नहीं है, उन्होंन के बीच में पहाडी के चटानों पर बस जाईए, ताकि पहाडीयों से आप लड़ाई कर ले, पहाडीयों को पीछे ढखेल सके, पहाडीयों से हमें बचा सके, लेकिन जो second statement है, वो बिल्कुल गलत है, इसलिए इसका सही जवाब गौ हो जाएगा, गौ विल बी the correct answer, अगला सिगो कौन था, शाजहां का बड़ा पुत्र, शाजहां का बड़ा पुत्र, इसके बारे मैं आपको चर्चा की थी, जो बहुत ही एक तरसे, ऐसा दिखाये गया है कि धर्म निर्पेक्ष एक व्यक्टी था, जो सभी सास्त्रों, पुराणों और दर्शन सास्त्रों को जानन अपना प्रमुक लेकर फ्रांस के राजा और औरंग्जेव को समर्पित के नहीं, औरंग्जेव को समर्पित नहीं किया था, फ्रांस के राजा को उसने लेक भेजा लिख कर, और उन्हेंने एक लिख लिखा किया, ट्रेवल इंटू दमुगल एंपायर करके, और और औरंग सेकेंड जो है यह इसके दो स्टेट्मेंट सही हैं बाकी तीसरा स्टेट्मेंट गलत है अब यह आप तभी समझेंगे जब आप लेच्चर को ठीक से अटेंड करिए आप बुक्स्त मुए NCRT के जो लाइन से उसको ठीक से पढ़िए बहुत ज्यादा आपको अलग से कुछ प जाती है मतलब उनको फैसिलिटेट किया जाता है वीर माना जाता है दिल्ली उडिसाज मेर अशम सही जवाब क्या हो जागा असम में तो हम जो राजा थे वह अशम में थे ठीक है निम्नलिखित में से कौन सा धातू का सिक्का मुगल समराज्य के दोरान अधिक पसली था गो बताया था कि मुगल काल में चांदी जो है वह बहुत ज्यादा फेमस होने लगी और जब विदेशों से व्यापार बढ़ा तो भी चांदी का सुरोत आने लगा हाला कि भारत में चांदी का सुरोत बहुत ज्यादा था नहीं लेकिन विदेशी व्यापार से चांदी खूब बंदोबस्त इसको क्या बोलते थे पर्मानेट सेटलमेंट पर्मानेट सेटलमेंट देखे पूरे भारत में अंग्रेजों ने तीन तरह का सिस्टम सुरू किया जो भूराजस्व पढाली के रूप में काम कर रही थे मुगलकाल में तो दह साला और जप्ति पढाली अकबर छोड़ के गया था जब अंग्रेज आये तो उन्होंने क्या किया बंगाल में लागू किया इस छित्र में इस्थाई बंदोबस्त ठीक है सब चर्चा हुई है यहां मद्रास के आसपास और पूरा प्रेस्टेंसी में लागू किया रियोत्वारी या रैयत्वारी भी कहते हैं रैयत्वारी बिवस्था ठीक है और यहां उत्तर भारत में लागू किया महलवारी बिवस्था महलवारी पढाली अच्छा इसका क्या मतलब था देखिए अब जो पर्मानेंट स्थाई बंदोबस जो था उसमें ये था कि वहां पर जम्मिदारों को ठेका दे दिये जाता था कि आप क्या करिए आप एक निश्चित अमाउंट में टैक्स कलेक करके हमको दे दीजिए बाकी आप उनसे कितना क कर रहे हैं इसको हमें इसके हमें कोई जरूवत नहीं आप जितना चाहें कर लिए किस थाई बंदोस में लगवग इस तरह का था और उसमें एक सूर्य धलने के से पहले देना पड़ता था सब डीटेल में चर्चा होई है रहयत वारी व्यवस्था में क्या था यह यहां पर यहां पर group of villages बना दिये जाते तो कुछ गाओं का समूव बना जाता था वहां इकठा tax collect होगा और अंग्रेजियों को दे दिया जाएगा तो कुल मिलाकर यह तीन तरह की विवस्था थी लेकिन सवाल कोश्चा ने पूछा गया है कि बंगाल में स्थाई बंदोबस्त लाड करनवालिस लाड डल हो जी लाड इर्वन लाड बैंटिक सही जवाब लाड करनवालिस हो जाएगा यह वह इंपोर्टेंट सक्ति था सक्सियत था जिसने एक तरह से पूरा पाओं जो है वह भारत में स्थापित किया अंग्रेजी शाषन का लाड करनवालिस ने ठीक है लिखित में से कौन सा विकल्प सही है गांधी जी ने 1930 में भारत छोड़ों मिशन की सुरुवात की क्या यह सही है जी नहीं कि इंडिया मोव्मेंट तो 1942 तक गया गांधी जी ने पहला भाशर चंपारण में दिया था गांधी जी ने कट्टरपंथी राष्चवादी नेता और शड़ा के में काम किया गांधी जी ने गोपाल किश्रें गोखलेकों के राढृति रूप में सविकार किया इस में सही जी दिखाई पड़ता है कि गफाल किष्ट राइन प्रणी आप प्रणी के लएकND countless जाएगा पहला भाशेँ नहीं पहला भाशकरण त्यागरह भ इसका सही जवाब हो जाएगा गोपाल किष्ण गोखले को अपना पॉलिटिकल गुरू या राजनैतिक गुरू के रूपे मान कर वो चलते थे यह हमने बिशेस रूप से देखा है अगला सवाल है निमलिखित यूगुमे में से ग्याद किजे कि कौन सा सही सुमेलित नहीं है लौड वेलिजली सहाया गटबंधन सबसेडरी अलाइंज जिसको कहते हैं लौड डलहोजी ब्यबगत का सिध्धान लौड हेनरी हार्डिंग एंफिल्ड राइफल्स का परचे दिया लौड कैनिंग धार्मिक विकलांगता अधिनियम अब ये गलत है बाकि देखे लौड लौड वेलिजली ने सायक्स गटबंधन सबसेडरी अलाइं जिसमें एक तरह से सरेंडर करवा दिया जाता था वो उसने किया था सही है डलहोजी ने ब्यबगत का सिध्धान जिसको डौक्ट्रिन आफ लैप्स बोलते हैं कि जिसका उत्रादिकारी नहीं होगा वो राज अ अध्यक्स ते तो समविधान सबसेडरी कहते हैं 1946 ठिक पहला इसका दिसंबर में अधिवेशन शुरू होता है तो एक दिन का अधिवेशन किया था सचिदानन सिना ने लेकिन इसमें से आपको पूचाया कि पर्मानेंट अध्यक्स की बात और पर्मानेंट अध्यक्स इसमे ही ने और अठारा दिन में हमारा सम्विधान बनके तयार हुआ कब 26 नवंबर उनीस सो उन्चास और लागू कब हुआ जल्दी बताइए 26 जनवरी 1950 में लागू हुआ जिसे आप गरतंत्र दिवस के रूप में मनाते हैं तो उस सभा की जो अध्यक्षता थी वो राजेंद्र प्रसाद कर रहे थे यह बिल्कुल ध्यान रखेंगे ठीक आगे चलते हैं गांदी जी निमलिखित में से कौन सी भासा के पक्षमित है भाशा मतलब यह राज भाशा राष्ट भाशा की बात थी है ना सम्विधान सभा मैं जब भांगहस रही थी तो इसमें यह बात थी किस भासा को राष्ट बासा या बाशे बनाए जाय तो हुए झिंदी उर्दू हंदूस्तानि अंग्रेजी चार वाशा हैं थी जिसमें यह पक्ष्टे हिं उर्दू आपको पता है हिंदुस्तानी और अरवी को मिला फार् कल्पी गुरूप में दिये गए एक बात आप ठीक से नोट कर लीजेगा कि बहुत भी कल्पिय में कि इस तरह के सीध्य प्रस्थ नहीं है इसमें क्या है कथन और कारण वाला भी सवाल है ठीक तो इसमें आपको किस तरह से पूछ सकता है एक कथन यानि एसर्शन करके और कारण रीजन करके तो आप इसकी भी प्रैक्टिस लगतार करते रहिए ताकि और हर चैप्टर से इस तरह के कथन और कारण खुद बनाईए हम भी उसके प्रैक्टिस कराएंगे आपको ठीक दूसरा रिक्तिस्थान है ना इस तरह से भी वन मार्क सकता है उसके बाद मेल मैस्ट फॉल्वइंग मेल करना ठीक और बहु भी कल्पी है तो बहु भी कल्पी है तो सब था लेकिन सिंपल बहु भी कल्पी इस तरह के तीन-चार आप्शन के साथ आपके यह 20-21 प्रसन दिखाई पड़ रहे हैं तो अब आपको करना क्या है अब अपनी पढ़ाई उसी धंग से करनी है इसलिए मैंने most important questions और mcq वाला अलग-अलग section कराया है उन सब में मैंने कुछ में सत्य रिक्त स्थान mcq में mcq 20-25 25 कराये हैं वो सारा देख जाएगा और मैं कराऊंगा एक्जाम ओरिएंटेंशन मत लीजेगा ठीक है अब आते हैं हरपा सब्वेता के बारे में जानने के लिए किनी स्थीन सुरोथों का वरण कीजिए ठीक अब इसमें क्या वकार्ण में आप थोड़ी सी चीजे एड कर सकते हैं इसमें सुरोथ में कई सारी बता सकता हो जैसे हरपा की मुहर इसको अंगली में कहते हैं शील ओफ हरपा सील ओफ हडपा अभी हम केबल उन आंसर को वह आंसर देख रहे हैं जो सीवेसी ने दिया है विशिस्ट कलाकृती मोती वजन ब्लेट टेरा कोटा बुल ये कुछ ऐसी चीजें मिली हैं जिनसे आप हडपा समयता के बारे में बिशेश जानकारी पा सकते हैं और क्या मिली है कॉ जारी की मूर्ती ठीक है और क्या मिली है डांसिंग गर्ल यानी निर्ट्यकरती इस्त्री की इसका एक मूर्ती मिला हुआ है ये दो मूर्तिया बहुत महत पूर्ण है ठीक है देवी देवी मूर्तिया भी कुछ मिली है तो ये दो तीन ऐसी मूर्तिया सील में पसूपती सील आपको पहता है प्रिस्ट हुआ करते थे संभाता और राजा की भूमिका में घृते थे तो यह बहुत इंपोर्टेंट माना जिसमें यह ओढ़ा हुआ एक पिक्चर है मैंने चैप्टर में डीटेल में किया हुआ है अब उसके अथ्वा में एक प्रस्ट और दिया हुआ है कि हरपा जल निकासी के बारे मैंने आपको बहुत डीटेल में समझाय हुआ था कि किस तरह से एक नालिया डेने सिस्टम इंटू अब लेकिए हरपा के सहरों में सावधानी पुरुवक नियोजित जल निकासी बेवस्थाती एक चीज़ देखिए यह जो से आंसर मैंने दिया है सीवेसी ने ऐसे आंसर दिया है तो यह जो पॉइंट वाइज आंसर है इससे आप इस पर्स्ट वह ब पता दिया है कि उसको जादा अच्छा माना जाएगा तो हरपा के सहरों में सावधानी पुरुवक नियोजित जल विकासी पढ़ा लिए थे नियोजित मने प्लांड वाटर वाटर ड्रेनेज शिस्टम यह हरपा में देखा जाता कि प्लांड वाटर ड्रेनेज सिस्टम था दूसरा क्या था दिर्तिया सडकों और गलियों को एक अनुमानित ग्रीड पैटन ग्रीड पैटन जैसे ऐसे ऐसे यह सडक है ठीक और फिर एक सडक इसको ऐसे काट रही है और इसी के बगल ढलिया थी जो 90 अन्स पर एक दूसरे को काटती थी इस तरह घ्रीड पैटन में नालिया त्यार किया गया था जो समकोंड पर प्रतिच्छेक्ट करता था यानि समकोंड और 90 डिगरी के एंगल पर दूसरे को काटता था पहले नालिया वाली सडके बनाई गई फिर साथ में एक घर लाएं जिसको आप कहैं सकते हैं कि बल्कुल प्लाणाण सीटी के तौर बंणने का प्रयाँ किया कै tipyor ुध कि लिह करने अच्छा प्लाणा जिसे के सकते हैं नालिया-गार्ए-चून्य और जिपसम से बनी है वे बड़ी बड़ी इटो और पत्थरों से धकी हुई थी ये बड़ी इंपोर्टेंट है साब सफाई के साथ हाईजीन और स्वास्त का भी बहुत ध्यान लखा गया है आसानी से उठाए जा सकता था तकि उसको उठा के फिर नाले की सफाई की जा सके त उसमें 16 महाजनपदों की बात की थी अब सवाल वहीं से आया है मगद सबसे सक्तिसाली महाजनपद था या जाज परताल करें मगद वह दा मोस्ट पावरफुल महाजनपदा था मगद अंग वच्वजी है ना मल यह अवंत यह सारे हमने क्या देखे थे महाजनपद देखे महाजनपदों में मगद सबसे प्रॉमिनेंट था और मगद की राजधानी कहां रही पहले राजगीर बाद में पाटली पुत्र और यहां से मगद और ज्यादा सक्तिसाली बना क्यों बना इसकी दो तीन कारण थे भगवली कारणों की मैंने चर्चा की है कि मगद जो है ऐस अच्छा साधन मिल जाता था व्यापार और यूद्ध के लिए तो यह सारी चीजें भगोलिक फायदा देती थी वहां पर कई सारे लोह आयस्क पाए गये जो आज का बिहार जारखंड आप देखते हैं तो उससे हतियारों के लिए लोहा मिलने लगा खेती उपजाओ थी सा तो उधार देख लिए मगद एक ऐसा छेतर था जहां क्रिसी उत्पादत थी क्रिसी उत्पादत थी मतलब अग्रिकल्चर वास वेरी फटाई उसके दो तीन रीजन थे वह खादर और बांगर वाला इलाका था वहां पे नदियां थी सोन नदी गंगा नदी पुलपुल अब यह मैंने आपको भी बताए कि जो जल मिलता है वह जल कई चीजों के लिए होता है किर्शी के लिए साधारा जीवनियापन के लिए पीने के लिए और कोई च्छोटेमाटे उद्रों के लिए भी लोहे की खड़ने सुलब और हथियार सस्त्र और जारों के लिए संसाध के लिए महत्वपूर्ण हाथी इसी छेत्र के जंगल में पाये जाता था यह बहुत महत्वपूर्ण बात थी क्योंकि सेना को क्या चाहिए हाथी चाहिए और हाथी कि इन जंगलों में पाये जाता था अचा एक और important जो चीज हुई जिसने इसको बहुत मजबूत बनाया वो ये कि इसमें महत्वकांशी कुछ राजा हुए जिन में से बिम्बिसार अजास सत्रू महापदमनंद तो ये महापदमनंद ने नंदवन्स की स्थापना की इसको मार के सबसे प्रसिद उनके मंत्री जो ने नीतियों को लागू करने में उनकी मदद की ठीक इसके अलामा चन्द्रगुप्त मौर तो यह सारी जो महत्वकों शासक वे इन सावकों ने अशोक खोन जो पूल सकता है इन शाशकों को ये एक महत्वकांशा थी कि वह ज्यादे से ज्यादे बड़े समराज को अपने अंदर सामिल कर इस महत्व कांचा ने मगद शामराज को बहुत ही बुलंदियों पर पहुंचाया बहुत जादा उसमें उनको क्या मिली उपलब्धी मिली उनको काम्याबी मिली समराज को सकतिसाली बनाने में अब ज़रा आप आंसर देखिए यह साथ से यह आप देखें कितने इस सेवेंटी वर्ट्स में कितना अच्छा अंसर त्यार हो गया जो उनकी वर्ड लिमिट है अगर आपको पॉइंस वाइज आप लिखें और आपको एक्जेक्ट चारपाँ चीजे पता हैं तो आपको कुछ भी प्रॉब्लम होने वाली नहीं है अगला कोश्चन है काल मार्क्स के अनुसार उत्पादन के एसियाई की क्या चीजें हुई एस्या में उत्पादन का क्या पैटर्न था इस पर काल मार्क्स का क्या विचार था इसमें सबसे ज़्यादा प्रभावित किया काल मार्क्स को फ्रांक्वा बर्णियर ने जो चीजे लिखी फ्रांक्वा बर्णियर ने लिखा और फ्रांक्वा बर्णियर ने तो यहां के इलाके को बिल्कुल पिछड़ा हुआ गरीब बताया उसने एक बड़ा है कि जो पूरी तरह समाज बाद यानि उनको जो लगता है कि संसाधन जो है वो सब में बराबरी में बढ़ जाने चाहिए अच्छा फ्रांकवा बर्नियर ने ये लिखा कि भारत में जो ओनर सिफ आफ लैंड है यानि जो स्वामित्व है भूमी का वो किसानों के पास नहीं है जो सरप्लस है वो राजय के पास जाता है भूमी का स्वामित्व राजय का है यानि कि राजाओं का है इस चीज को ही सुर में सुर मिलाया प्लब इस चीज को आगे बढ़ाकर कारणाक से अपनी थेयोरी को विक्सित किया और उन्होंने भी इसकी आलोचना की तो फ्रांकवा का विचार sąण भारत और एक्षार मुगल भारत और यूरॉफ यहां पर नीजी संपत्तिकी कमी पर मद्वेदों पर आधारिए विचार ने brief युःवत और इस वाद से पहले अधिशेश राज द्वारा विन्योजित किया गया था माक्स ने का कि जो उपनिवेश वाद यानि कि जो गुलाम बनाने की प्रथा अंग्रेजों की आई या यूरोपियों की आई उससे पहले जो अधिशेश मतलब होता है सर्प्लस जो भी क्रिसी में सर्प्ल यह होता था वह राज खुद ले लेता था किशानों को या लोगों को नहीं देता था यह एक सोसड है मार्क्स कहता है कि यह एक तरह का एक्स्प्लाइटेशन है एक सोसड है इससे एक ऐसे समाज का उध्य हुआ जो स्वायत और समत्वादी ग्राम समूँ से बना था उसने अब चुकी वो सारा का सारा अधिशेस या सरप्लस खुद ले लेते थे तो उन्होंने एक स्वायत गाउं विक्सित होने दिया जिसमें पंचायत को लोग अपना नेड़े खुद ले सकते थे अब ध्यान समझेगा साही दरबार नहीं ग्राम समूदायों और इनकी स्वायत का है जिसमें मुकदम भा तो इन पंचायतों को तब तक उनकी स्वायतता को स्विकार करते रहे जब तक उन्होंने अपना सरप्लस भेशता रहे तो जब तक जो अधिशेश्या सरप्लस है वह गाउं वाले साशन को भेशते थे तब तक उन्होंने गाउं की स्वायतता को स् मार्क्स की सोच थी ऐसा CBSC ने भी आंसर किया है अब अगला सवाल इसमें देखते हैं कि वीजयन अगर समराज्य के जल्स अच्छा एक मैं बात यहां क्लियर कर दे रहा हूं वह यह है कि CBSC ने हिंदी में सेंपल बेपर रिलीज नहीं किये हैं यह सेंपल बेपर मैंने बैठ के खुद आपको हिंदी में ट्रांसलेट करके दिया है तो एकाज वर्ड आगे पीछे अगर करके इंगलिस से हो तो मैं पहले उसके लिए बोल देता हूं ठीक है यह सूचना जनहित में ज कीजे तो विजय नगर का प्राकृतिक बेसिन तुंग भद्रा नदी द्वारा बनाए गया था प्राकृतिक बेसिन यानि जो पानी निकलने या जल जो एक तरसे कह सकते हैं कि जल क्यों प्लब्दता का जो एरिया था वो तुंग भद्रा नदी से था इसी से उसको अच्छ को बांद के गढ़ा करके उसमें जलासे बना-बना के पानी को इक ठखे जाता था बारिस के पानी को जमा करने के लिए पुकता इंतजाम किये गए तो यह भी इंतजाम विज्यनगर समराज में दिखाई पानी मिलती थी ये नहर से पानी पहुचा दे ये वहां पर इंपोर्टेंट था नहर ने तुग बदरा के एक बांज से पानी खीचा था तो यह जल विवस्था थी वहाँ पर यह जो विजय अगर समराज्य को मजबूद बनाती थी या शाशन को आसानी से चलने दिने में किनारित तत्बंद बनाए गए बारिस के पानी जमा करने के लिए पुक्ता इंतरजाम किये गए सबसे मेर्थपूर्ट टैंक कमलापूरम टैंक सबसे इंपॉर्टेंट हिर्या नहर यह दो चीजे तो आप वीजे नगर एंपायर के लिए ध्यान में रखेंगे हमेसा अंसर ल नहीं है कोई डाउट हो आप तुन कमेंट बाक्स में बताते चलिए ठीक है सारी चीजें सारे साथ है सेंपल पर आ गया तो एक दिन मैं इस पर चर्चा करने के लिए एक लाइफ शेशन में लूंगा आपसे अगला सवाल है जोतदारों की शक्ति जमिदारों की शक्ति से अ जमिदार था उसको ठेका मिल गया कि भाईया आप क्या करिएगा आप यहां से टैक्स वसूल येगा अब जमिदार क्या करते थे वो भी अपने नीचे कई लोगों को दे दे थे ठीक है तुम टैक्स वसूल लेना तुम जोतों खेत को जोतदार वो होता था जो एक्चुली में चैप्टर न बताया है तो जोतदार जमिदारों के विप्रित गाउं में स्थिते यह सबसे important है जमिदार तो थे वो गाउं में रहते थे लेकिन जोतदार गाउं में रहते थे जब वो गाउं में रहेंगे तो किसानों के साथ उनकी बॉंडिंग रहेगी लोगों के साथ उनकी बॉंडिंग रहेगी तो वह आराम से क्या कर लेंगे आराम से वहां पर अपना वर्चस्थ सो बना लेंगे जोतदार ने गरमी गरीब के बड़े हिस्से पर सीधे नियंतर का प्रयों किया अब जोतदार जो खेत को जोतेगा वो लोगों को काम भी देगा रोजगार भी देगा अपने काम कराएगा इसलिए वह एक नियंतर एक कंट्रोल रखता था गाउं में कई किसानों के उपर उन्होंने जमीदारों द्वार उन्हों पर निर्वर्ते रहयत कौन किसान तो जो भी उनके उपर आस्रित किसान थे उनका एक ग्रूप बना कर उनको संकठित कर लिया उन्होंने जमीदार को राजस्व के भुक्तान में जान बुचकर देरी किया अब देखिए एक होता था वहाँ सुर्यास्थ का नियंग सुर्यास्थ का नियंग ये क्या होता था जमीदारों के ये बोला जाता था कि अगर आप सुर्य उग एक डेट दे देगी मालीचे दे दिया गया 20 सितंबर ठिक अब बोला गया कि अगर आप 20 सितंबर को सुर्य डूबने के पहले अपना जमीदारी वाला टेक्स वसूल के करकार को ढमार्य करेंग तो आप कि जमिदारी निलाम कर दी जाएगी अभी जो जो जोतदार होते थे जो एक्चुली जमीदारों के नीचे थे , जैक्चुली जो तो जब जमीन के निलामी होने लगती थी अगर वाली यह किसी कि जमीदार की जमीदार की जमीदारी जा रही है अगले कि साहित्य ने 1857 की स्मिर्थी को जीवित रखने में मदद किया भारती दिश्ट्रिकोर से इस उदारन को स्पस्ट कीजिए बहुत इंपॉर्टेंट कोश्चन है कि कैसे कला और साहित्य से जो आपका आप कह सकते हैं कि तो लड़ाई में बिद्रों के नेताओं ने को अगरडी नायक के रूप में प्रस्तुत किया गया कि जो भी बिद्रों में जैसे मान लीजे रानी लक्ष्मी भाई ने लड़ाई लड़ी तो लिखा गया कि खूब लड़ी मरदानी वो तो सुबदर देवी चौहान मरदानी जहासी वाली रानी थी कुमर सिंग को एक एक नेता और एक हीरो के रूप में आजी बिहार में जाना जाता है उसमें भी बताए गया कुमर सिंग सबको बताए गया सभी मुगल शाष्कों खिकलाफ एक रोस लोगों में था लेकिन बहादूर साथ जफर को लेका थोड़ी सा जागरूख होने लगे तो इससे मदद मिली लक्ष्मी बाई के बारे में वीर कविताय लिखी गई रानी ने अपनी मात भूमी के अजादी के लिए लड़ाई लड़ी ऐसा बताये गया जहांसी की रानी का पीछा करती हुए एक मर्दाना अकृती के रूप में प्रतिजित किया जाता है कवच हाथ में तरवार घोड़ी की सवारी यह सारी चीजे एक ऐसे प्रतीक की रूप में दिखाई आती हैं कि बहुत बहादुरी की बात हो सुबदरा कुमारी चौहान ने लिखा था खूब लड़ी मर्दानी वो तो जहासी वाली रानी थी तो इससे आपको पस्ट हो जा रहा होगा कि कैसे साहित तेने इसको और ग्लोरिफाई किया है अब अगला सवाल इसी में अत्वा करके है कि अफवाहों और भविश्वारी ने अठारोश सतावन की करांती में महत्रपूर भूमिका निवाई उधारन से बताईए तो जो भविश्वारिया हु बोला गया कि अंग्रेजों ने बाजार में जो बितने वाले आते हैं उसमें जो है सूवर की और गाय की हड्यों के धूल को मिला दिया है एक ये बात आई जिससे विद्रो हुआ चपाती की उत्तर भारत के कई हिस्सों में चपाती बाती जा रही है कमल का फूल बाता जा र रूप से उन्माद पैदा कर रहे थे और एक तरह से यह उन्माद इतना बढ़ा की पूरा म्यूटिनी और विद्रो हो गया तो यह भी एक इंपॉर्टेंट प्रस्न था अब इसमें अगला सवाल है कि माभारत काल के समय की बात की जा रही है तो इसमें परिवार आम तोर प परिवारिक संबंदों को अकसर स्वाभाबिक और रक्ष पर अधारित माना जाता था कि य lucid relations है अईसा उसमें देखा जाता था पित्रिवन्स के बारे में नियम महाभारत पित्रिवन्स को महाभारत जो है पित्रित्व कदर साता है जिसको आप पैट्रियार्टियल कहते हैं यह बताता है कि कौरों और पांडों के बीच भूमी और सत्ता को लेकर जगड़ा था और लगबग हर जबड़े में जो हेड बता बहुत असारहर परस्थिती में जो प्रभावती गुप्त जैसी महिलाएं थी जिन्होंने भूदान किया था इसकी चर्चामने चैप्टर में किये वह इसकाल में थोड़ा सक्ति प्रयोग करती हुई दिखाई पड़ती है यह इंपोर्टेंट है बिवा के नियम की बात करें तो इसमें दो पड़ालिया थी एंडोगेमी एक्सोगेमी यानि एक समुदाय और समाज के भीतर और एक उसके बाहर लड़कियों की शादी सही समय पर और सही व्यक्ति से हो जाती थी कन्यादया ने विवा में कन्या का उपहर पीता के मैतपुर धार्मिक करतब पे था धर्मसूत्र धर्मसाष्ट और मनुस्वृति में विवा के नियमों का संकलन किया गया है मैंने आपको चर्चा की यह राक्षस विवा पैशाच विवा भ्रम विवा है ना यह सारे विवाओं की चर्चा की है जरूर आप देख लेंगे इन गरंतों में आठ रूपों की मान सच के रूप में देखे जाते थे गोत्र के बारे में दो नियम महत्पूर्णों थे महिलाओं से अपक्षा थी कि विवाओं पर अपने पिता के गोत्र को त्याग ने और पती के गोत्र अपना ले खो एक ही गोत्र में विवाओं पर रोग थी सगोत्री विवाज इसको कहत के समाजिक नहींतार्थों का वड़न कीजिए संसादनों तक समाज में किस-किस लोगों की पहुंच थी या क्या नियम थे समझ लीजिए तो संपत्ति के लिए लेंगिक पहुंच धर्मसास्त्रों के अनुसार पैत्रिक संपत्ति को बाद में बेटों के बीच समान रूप से बिभाजित किया जाता था सबसे बड़े के लिए एक विसेस हिस्से के साथ यानि जो सबसे बड़ा पुत्र होता था उसको कुछ विसेस हिस्सा दिया जाता था बाकी लोगों में बराबर संपत्ति बाटी जाती थी मैलाएं इन संसादनों के हिस्से का दावा नहीं कर सकती थी मैलाओं को इस्त्री धन बनाया रने की कुछ अनुमती थी अगर पती के बीना उनके बच्चे हैं तो बच्चों को बिरासत मिल सकता था पती का उस पर कोई अगर दावा नहीं हो तो यह इंपोर्टेंट था धनी मैलाएं जैसे वाकाटक रानी प्रभावती गुप्त जमी पुरालेक और पाठ साक्ष बताते हैं कि उच्वर्ग की महिलाएं संसाधन भूमी मवेशी और धन तक उनकी पहुंच थी वण और संपत्ती तक पहुंच धन तक पहुंच के नियमन के लिए मांदन वण था वर्ण जो है वो धन का एक मांदन था आपकी स्वर्ण के हैं या प्रक्षा करना दान देना करना जो वैश्य था वो व्यापार और क्रशी करेगा और सूत्र सबकी शेवा करेगा तमिल संगम संकलन में सामिल कविताएं अक्सर प्रकासित होती थी जो सामाजिक और आर्थिक संबंद को दरसाती थी अमीर और गरीद के बीच मद्भेद था जो संसाधनों को नियंतरित करते थे उन्हें भी साजा करने के उमीद थी कि वो भी संसाधन थोड़ा लोगों में बाटे या उसको सेयर करें अब एक सवाल है एक स्रोत के रूप में आईने अक्बरी का महत्व और सीमाओ की विश्येशन करिए अब आईने अक्बरी बहुत आए हुए आप जरूर देख लीजेगा अबूल फजल कौन था जो एक तरह से आप कह सकते हैं कि दरबारी इतिहास कार था और सवाकार भी था अक्बर का आईने अक्बरी तीन जिल्दों में डिवाइड है किसमें तीन पार्ट या तीन जिल्द तो दो भागों में क्या है एतिहासिक वर्डन है इतिहास के बारे में एतिहासिक वर्डन और एक भाग में आईने अक्बरी है अक्बर के सारे सासन प्रशाशन का लेखा जोखा आईने अक्बरी ठीक है ये भी पांच भागों में डिवाइड है ये लिखा गया है फार्सी में बस इतनी जानकारी तो पंदरो सो अठानवे सोलो सो चार तक बन गई पूरी है तो अब आइन अकबरी एक सुरोत के रूप में कैसे देखी जाती है देख लिए सबसे पहले तो दर्वारी तिहासकार दोरा लिखी गई थी दर्वार की सारी चीज़ें थी इसमें अब इसमें देखिए आइन आइन ज इसने सामराजी के परांथ या सूबो का ववरण यानि कौन कंसे परांट है प्रांथे में बूराजस ओ प्राली देता है सारी देता advise विविद्र रीवा जोर्थाओं का विवन विस्तित तुप से देता है अकबर के शाषनकाल के बारे में जानकारी की इसमें खान है भूराजसव पढ़ाली सबसे मेंतोकूर किसकी थी ध्यान लखेगा भूराजस्व किसने विक्सित किया अकबर में टोडर्मल टोडर्मल कौन था दीवान फाइनेंस मिनिस्टर ठीक है और इसने कौन सी भूराजस्व पढ़ा ली की दह साला जिसको और क्या कहते हैं जप्ती तो यह जो पॉइंट्स थे वह आपने देखे कि कैसे आइने अकबरी जो है वह एक इंपॉर्ट या स्वरी अकबरनावा जो एक महत्तपूर्ण सुरोथ है अब इसकी कुछ कमिया भी रही थी तो कुल योग में कई कमिया पाई गई जो टोटल किया जाता था मात्राओं का या जो स्टेटिसकल या स्यांकिकी जो गड़ना थी उसमें कई कमिया थी मात्रात्मक आकड़ों में विशम परिवर्तन देखे गए यानि कहीं कुछ आकड़ा है कहीं कुछ आकड़ा है अलग अलग प्रांत के अलग अलग तरह के आकड़े निकाले गये थे सूबों के राजकोशी आकड़े सम्रधी के लिए उलेखनी है जो प्रांतों के राजकोशी आकड़े यानि जो आप कह सकते हैं कि राजकोश था जो प्रांत का अपना कोश था उसमें दिखाए गए कि बहुत सम्रधी है लेकिन कीमत और मजदूरी जो important एक parameter होते हैं या मानक ह खोते हैं इस इन समान स्ट्रेणों के रूप में अच्छी तरह प्रखित नहीं है मतलब जो राजा का राजकोश था उसके बारे में तो ठीक जानकारी है पर आम जन्ता के लिए जो मजदूरी और कीमत वाली चीज़े इसकी कोई जानकारी ठीक से नहीं है कीमत और मजदूर से थोड़ा सीमित है या लिमिटेड है अब इसी एक अथवा करके सवाल है कि उन तरीकों की जाज करें जिन से पंचायतों ने मुगल ग्रामिल इलाकों को नियंत्रिड किया कौन-कौन से वो तरीके थे कि पंचायत जो है रेगुलेट करते थे ग्रामिल इलाकों को तो ग्र करती थी पंचायत द्वारा लिए गए नेरे सदस्यों के लिए बादिकारी होता था पंचायत के मुख्या क्या कहा लाता था मुकदम या उसको मंडल भी कहा जाता था यह हमने बहुत बिश्य सुरुक से देखा था और बुजर्गों का वर्चस्व सबसे इंपोर्टेंट था मुख्या का चुनाओ गाओं के बड़ों की आम सहाथपती से होता था और इस विकल्ब को जमिदारों द्वारा अनुमोधित किया जाता था जो भी पंचायत का मुख्या बनता था उसको बाद में पर्मिशन लेनी पड़ती थी जमिदार से कि हाँ वो मुख्या ठीक है मुख्या तब तक पत्पर बने रहते थे जब तक गाओं के बुजुर्ग का विश्वास का आनन लेते थे मतलब जब तक गाओं के बुजुर्गों का विश्वास उनको मिला रहता था तब तक मुख्या रहते थे ऐसा ना करने पर उनके द्वारा बर्खास किया जा सकता थ मुख्या का मुख्यकार लेखाकार या पंचायत के पटवारी की सहायता से ग्राम का लेखा यानि जो अकाउंट होता था उसको तयार करना और उसकी देखरेक करना ये इसका में काम होता था छोटे मटे और काम नाली बनाना सफाई करवाना ये सब काम भी रहते थे पंचायत ते अपने लिए वित्य की विवस्ता सबके सहयोक से एक समान वित्य पूल के मादिहम से कठा किया यानि सभी लोग मिलके एक चद्धत पैसा फंड हता करते थे उसों से पंचायत अपना वित्तिय काम करती थी गावं में रहने वाले बिभिन लोगों के बीच जाती की सीमाओं को बरकरार रखा गया कि जाती प्रथाना तूटे इसका ध्यान लगते थे एक जाती पंचायद भी होती थी इसमें जाती पंचायद इसकी भी चर्जान वाने चैक्टर में की है कि वो अलग-अलग जाते हो के बीच निपताते थे मामले को पंचायतों को जुर्माना लगाना गंभिर दंद देना और गांव से निस्कासित करना यह सारे अधिकार पंचायतों को प्राप थे छोटे-मोटे जो फौजदारी मामले होते थे क्रिम्नल केसे को छोड़के सारे ये केस खुद हेंड़ कर लेते थे अब अगता सब्सक्राइब करें इसको क्या होता है और सायोग अंदोलन गादी ने शुरू किया दोनों को जोड़ दिया इन अंदोलन ने अपनिवेशिक भारत में लोगप्री ये कारवाई की जिससे एक अभूतपुर लहर बन गई भारतियों ने सरकार के साथ किसी भी इस्तर पर सायोग नहीं किया इस्कूल कॉलेज और कानून अदालतों का बहिसकार हो गया जो सरकारी स्कूल और सरकाली कॉलेज थे राष्टी स्कूल कॉलेज सब खोले गए ठीक न यानि कि यहां के लोगों ने अपने स्वदेशी कॉलेज और स्कूल खोले टैक्स को नहीं भरने की बात की गई जो पार्जी सिख एक जूठो कर रहे और इसमें कई सारे स्वयम सोय क्यानी वॉलिंटियर सामिल हुए तो यह बहुत बड़ा आंदोलन था जिसमें पूरी तरह से विदेशी वस्त्र विदेशी सहयोग विदेशी स्कूल कॉलेज विदेशी दफ्तर कानून सब में और सहयोग या हम कोई कोपरेशन नहीं करेंगे यह आंदोलन चलाया गया कई अधिकारियों ने पदों से स्थिफा दे दिया बैटक में हर वर के लोग सामिल हुए मैलाओं ने बड़ी संक्या में भाग लिया स्वासासन के लिए परिक्षर था कि आप स्वराज या खुद का शासन चला सक तेकिने उसका एक परिक्षर था एक टेस्ट था कि अगर हम इनका शासन छोड़ दें तो क्या हम खुद सर्वाइब कर पाएंगे यह एक इंपॉर्डेंट बात थी अब इसी में अथवा करके कि सविने अब अग्या अंदोलन जिसको बोलते हैं सिविल डिस ओविडियंस सब्वाइब करें मौमिंट से इसको ननवक अंदोलन मिंद कहा गया तो गांधी जी ने नमक कानून के खिलाफ सभी ने अघया अन्दोलन चला लोगों को महना भी पड़े गई गांधी जी ब्रिटिस साशन के खिलाब व्यापक असंतोस को लामबंद करने की आसा रखते थे और डांडी मार्च उन्हें निस्वतीस में सुरू किया दांडी में नमक कानून तोड़ा देश के अन हिस्सों में समनांतर नमक मार्च आयुज और सकूल और स्कूलों में चली भारतियों को घिरफतार किया गाधी जी उच जाती से अचूतों की सेवा करने का उन्रोत किया हिंदू मुसल्मान पारसी सिकhों को एकजूट होने मिलें कहा गया कई समिल हुए आधिकारियों ने पदोस सिष्थिवा दिया सभाओ में हर वर इसको कवर किया गया नमत मार्च निन्हें भारतियों को कुछ सक्तियां देना पड़ेगा और इसी तत्वधान में गोल्च मेलन की बात हुई जिसमें पहले मैं कॉंग्रिस ने था अब कि अब एक अप्तिस्वा है कि यह आपका आगया क्या सोर्स बेस्ट कोश्चन अब बहुत बड़ा पराग्राफ या सोर्स आपको दिखाये जाएगा और इस सोर्स के साफ का आंसर देना है तो सांची की जहलक है इसमें आप चाहें तो पॉस करके इन चीजों को पढ़ सकते है कि भोपाल राजी के प्राचीन अवशेशों में सबसे अद्बुत साची कनखेडा की मारते हैं भोपाल से 20 मील उत्तर पूर्व की तरफ एक पहाड़ी की तलहटी में बसे इस गाओं को हम कल देखने गया थे हमने पत्थर की वस्तू बुद्ध की मूर्ती और एक प्राची के चित्र बनाएं वहां के अविलेखों को पढ़ा और गुंबद नुमा धांचे के बीच ओबीच खुदाई की उन्होंने इस खोज के निसकर्सों को एक अंग्रेजी पुस्तक लिखा है भोपाल की नवाब साजहाब बेगम की आत्म कहता ताजुलिक बाल तारिक भोपाल से 1876 में SD बाटों ने इसका अनुवाद किया अब इसी सोर्स पर आपके लिए एक सवाल है सिंगंदर कनिंगम के लिए साची की दिल्चस्पिक क्यों थी करिंगम आप जानते हैं कि कितना इंपॉर्टेंट इतिहास के लिए महतपूर्ण भारती पुरातत वेदा कनिंगम को सचीत रिपोर्ट त्यार करने थी इसलिए इंट्रस्टेट थे साची ड्राव जो है यानि साची के जो इंपॉर्ण यह बहुत विरासत का केंद्र भी है और भारत के इतिहास और पुरातत्तों का एक महतपूर्ण हिस्सा है इसलिए क्या थे कनिंगम इसमें करता है साजहां बेगम यह साची के स्ठूब का सन्यक्षण कैसे किया तो भोपाल के सासक साजहां बेगम और जिया जिसमें करिंग thought to जौन मार्सल द्वारा लिखे संस्क्रणों को प्रकाशन में भी पैसा दिया था तो इस तरह साजां बेगम जो थे भबाल की नवाद के हां की उन्होंने प्साजी के स्थूप को बहुत महतों दिया अब देखें यह मीरा भाई किसे संबंदित एक स्रोथ है तो मीरा भाई जो रचीत एक गीत का अंस है कि अगर चंदन की चिता बनाऊं अपड़े हाथ जल जलवल भाई भशम की धेरी अपड़े अंग लग जा मीरा कहे प्रभुगिरदर नागर जोत में जोत मिला जा एक और 本त में कहते हैं कि राणों जी जा इसासी हरी रुस्या कुमलास्या मीरा भाई को त अब रस्यां-ब टपास्या के आगए और भकित गया ख़़ाद ऑपust कहा कि खड़ी दिखाई दूसरा प्रशन है मीरा भाई के मेवार के साथ संबंदों का विशेशन कीजिए तो मीरा भाई की साधी मेवार के राजकुमार से हुई थी लेकिन कुछ वर्सों के बाद मेवार के राजा की मिक्ति हो गई और उन्होंने सब महल वहल टाग दिया था कृष्ण को अपना लिया एक तो बाकी संथ जो है वो नीचले कास्थ के नीचले आर्थिक सं़ाजिक प्रिष्ट भुल नी बहुत ऊचा था फिर वी वो संथ बन गई इसलिए अनोकी थी सभी पूरुस थे यह महिला थी इसलिए अनोकी थी एक राजकुमारी की रूप में जन्मी एक संत का जीवन को चुना वो तपस्या का जीवन जीती थी अपने प्रियक किष्णे के प्रती पूर्ण भक्ति उन्होंने दिखाई गी अब यह एक स्रोथ है यह स्रोथ बहुत बड़ा है और इस पर आपको आंसर देना है तो हमने यह एक स्वतंत संप्रभू गर्राज की स्थापना का दिण और पवित्र संकल्प लिया है भारत का संप्रभू होना नियत है अचाहें तो पॉस करके भी पढ़ सकते हैं इसको इसक उन लोकतांत्रिक संस्थानों के पक्षिदर हैं सवाभवी हैं हमारे लोकतांत्र से कुछ पहले कुछ भी नहीं यह लोकतांत्र कैसा होगा उसकी सकल सुरत कैसे होगी या एक अलग मसला है आज के लोकतांत्र看看 खिय तो ने बढ़ na है मैं आसा करता हूँ कि किसी कथित लोकतांत्रिक देश की एक खास लोकतांत्रिक पणाली या विसेग की हम सिर्फ नकल करने वाले नहीं हैं हो सकता है कि हम उन से का इस्तमाल नहीं कियों कि हमें लगा कि या तो सवहविक है कि गढ़ राज सब्द में या सब्द नीहित है इसलिए हम आवशक और अनुपयोगी सब्दों का प्रयोग नहीं करना चाते थे हमने सब्सक्राइब मात्र से कहीं ज्यादा ध्यान दिया है हमने इस प्रस्ताओं में लोगतंत्र की अंतरवस्तु प्रस्तूत की है बलकि लोगतंत्र की नहीं आर्थिक लोगतंत्र की अंतरवस्तु भी प्रस्तूत की है अन सदस्यों को इस बार पर आपत्ती हो सकती है कि इस प्र सवाल आया है संप्रभूता जिसको बोलते हैं सोवर्जिनिटी जिसमें आप अपने नेड़े खुद ले सकें संप्रभूता सब्द की व्याख्या करें इसका मतलब है कि लोगों को आंतरिक नेड़े लेने का सर्वोचादिकार है साथी बाहरी मामलों में कोई भी बाहरी सक्त किसी अन राज ये बाहरी सक्ति के नियंतर के अधीन नहीं होना या गड़ राज इसे संबंदित था जो लोगों द्वारा और लोगों के लिए सरकार का संकेत देता था यानि एक डेमोक्रेटिक रिपब्लिक की बात करता था संव्यधानिक निर्माताओं ने आर्थी को किया जाना चाहिए इसी नहीं हमारे लिखा है एक जस्टिस कौन सा सोचल एकोनोमिक और पॉलिटिकल वे चाहते थे कि भारत एक समाजवाली राज बने उन्होंने ऐसी नीतिया बनाने की कोशिस की जिनके जरिए और इस्थिति के असमानताओं को कम किया जा सके यानि इंकम आप आंधर परदेश में दिखाएंगे राकी गड़ी जो हरियाना में सिंदु घाटी सब्टा तो आप यहां पर इसी दिखा सकते हैं दिस राकी गड़ी ठीक है यहार्यादा में सेकंड नमबर आप राकी गड़ी दिखा देंगे थर्ड विजयन अगर करनाटक तो इसमें तो कोई धिक्कत नहीं है थर्ड विजयन अगर हमपी करनाटक दिखा देंगे और अगर आउत्तरप्रदेश में आप इसली दिखा सकते हैं तो फोर्थ नंबर यूपी में दिखा देंगे ये चार चीजें आपको मैप पर दिखानी है जो इसली आप दिखा सकते हैं इसमें कहीं को दिक्कत नहीं आनी चाहिए तो मैप आधारित पर भी आपके सामने उपस्थित है तो इस तरह हमने इस पूरे सेंपल पेपर को बहुत इत्मिनान से समझ लिया लॉग आर्सर्स के पॉइंट देख लिए दो चार चीजें आपको कलियर रखनी है एक रीजन असर्सन करण काथन कारण वाले सवाल भी आएंगे बहुत भी गल्पिये सवाल भी आएंगे ये तो तय है लॉग आंसर में आप पॉइंट वाइस ज़्यादा आंसर लिखें और जो आप कह सकते हैं कि वर्ल लिमिट है इसका विसेज ध्यान दखें और मैप की प्रेक्टिस भी करते रहे हम भी मैगनेट ब्रेंस हिंदी पर आपको ये सारे प्रेक्टिस कराते रहेंगे तो आपको ये sample paper देखकर कैसा लग रहा है कितना आपकी तैयारी महसूस हो रही है किन जगों पर आपको कमी लग रही है या और तैयारी की जरूरत है ये सारी चीज़ें आप comment box में जरूर बताईएगा और sample paper को खुद भी solve करने की कोसिस करिएगा कोई doubt समस्था हो भी बताईएगा क्या और किया जा सकता है क्या आप चाहते हैं कि हमारी तरफ से और मदद हो आपके परिक्षा से पहले ये भी आप जरूर करेंगे और please sample paper को सभी तक सियार करिएगा ताकि हम सब तक ये चीज़ें पहुंचा सकें क्योंकि आप जानते हैं कि magnet brain से कैसा platform है जहां पर ये सारी चीज से पढ़ें एप से पढ़ें या यूटूब से पढ़ें आपको कोई paid subscription नहीं लेना हमारे social media के platform से आप जुड़े रहेंगे जैसे यूटूब